हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel study with rajasahab में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे नया टॉपिक Ratational motion, ठीक है, घूर्णन गति। तो स्टार्ट करते हैं Ratational motion. सबसे पहले हम घूर्णन गति के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे कि घूर्णन गति होती क्या है, समझ लेंगे पहले। तो इसमें देखते हैं सबसे पहले, जब कोई वस्तु जब कोई वस्तु एक सरल रेखा में गति करती है, एक सरल रेखा में सरल रेखा में गति करती है, तब क्या होती है, वो स्थानांतरी गति होती है, ठीक है, नहीं, स्थानांतरी गति। अब देखते हैं घूर्णन गति। जब कोई वस्तु अपनी अक्ष के परितः अपनी अक्ष के के परितः परितः या चारों ओर चक्कर लगाती है या घूमती है, अक्ष के परितः गति करती है, ठीक है, इसे क्या कहते हैं, घूर्णन गति। इसके लिए हम कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल हो सकता है ग्रहों की सूर्य के चारों ओर गति, सूर्य के चारों ओर चारों ओर गति, ठीक है, नहीं। दूसरा हो सकता है यहाँ पर पहिए की पहिए की पहिए की अपनी धुरी के परितः, ठीक है, नहीं, धुरी के परितः पर परितः, ठीक है, धुरी मतलब यहाँ पर क्या है, अक्ष गति, ठीक है। तीसरा हम देख सकते हैं कि एक मोटर है तो मोटर के मोटर के रोटर की गति, ठीक है, मोटर के रोटर की गति। तो ये सारी गतियां क्या हैं, घूर्णन गतियां हैं, ठीक है। आगे देखेंगे इसमें द्रव्यमान केंद्र। द्रव्यमान केंद्र क्या होता है, इसको देखते हैं।
द्रव्यमान केंद्र क्या होता है? किसी वस्तु का वह केंद्र या वह बिंदु, वस्तु का का वह बिंदु बिंदु जिस पर जिस पर समस्त भार या संपूर्ण भार, समस्त भार कार्य करता है, समस्त भार कार्य करता है, ठीक है। नहीं, क्या होता है द्रव्यमान केंद्र, ठीक है। तो द्रव्यमान केंद्र के बारे में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले देखेंगे इसमें एन कणों के निकाय के द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश, क्या स्थिति सदिश हो सकता है, इसके लिए देखते हैं। यदि, ठीक है, कोई निकाय है, कोई सिस्टम है, तो यदि निकाय एन कणों से से बना है बना है, ठीक है, तो कणों का द्रव्यमान एन कणों से बना है, जिनका द्रव्यमान जिनका द्रव्यमान M one, M two, M three, ठीक है, नहीं, M one, M two, M three dash dash M N, ठीक है, एन कण है तो एम एन भी होगा। तो इस तरीके से इनके द्रव्यमान दिए हुए हैं और इनके स्थिति सदिश, स्थिति सदिश, ठीक है, जैसा कि इमेज में दिया हुआ है, स्थिति सदिश क्या है, R one, R two, R three dash dash R N, ठीक है, नहीं, तो ये इनके स्थिति सदिश हैं। तब इनके लिए हम केंद्र का स्थिति सदिश देखेंगे, ठीक है। द्रव्यमान केंद्र का द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश सदिश क्या होगा? स्थिति सदिश vector R is equal to M one R one plus M two R two plus dash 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 M N R N, ठीक है, नहीं, तो ये होगा और डिवाइडेड बाई टोटल मास, तो M one plus M two plus M three dash dash M N, ठीक है। तो ये हो गया द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश R is equal to M one R one plus M two R two plus dash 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 M N R N upon M one plus M two plus M three dash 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 M N, okay.
अब इसको आगे करेंगे, दो कणों के निकाय के द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश। अगर वहां पर जो एन कण दिए हुए हैं वहां की जगह कितने हों, केवल दो कण हों, ठीक है, दो कण हों सिर्फ जिनके द्रव्यमान हो एम वन व एम टू, ठीक है, और उनके स्थिति सदिश आर वन और are to. तब क्या होगा, तब इसके लिए हम लिखेंगे R vector R is equal to M one R one plus M two R two divided by M one plus M two, ठीक है नहीं। तो ये हो गया दो के लिए, दो कणों के लिए, ठीक है नहीं, दो कणों के लिए हो गया। अब द्रव्यमान केंद्र जो होगा इनका, जब दो कण दिए हुए हैं तो उनका जो द्रव्यमान केंद्र होगा वो उनकी अक्ष के, ठीक है, उनके केंद्रों को मिलाने वाली जो अक्ष होगी उसी अक्ष पर स्थित होगा, ठीक है, उसी अक्ष पर स्थित होगा। तो आर जो होगा ये पॉइंट होगा, ठीक है नहीं, एम वन एम टू अगर दिए हुए हैं तो उनकी केंद्रों को मिलाने वाली अक्ष पर ही स्थित होगा, ठीक है। आगे देखेंगे, सतत द्रव्यमान वितरण के लिए द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश। सतत द्रव्यमान वितरण के लिए, इसके लिए क्या होगा, अच्छा इसमें एक काम और कर सकते थे, इसमें हम अगर एम वन और एम टू एक समान द्रव्यमान अगर ले लिया जाए, ठीक है, मान लिया एम ले लिया जाए, ठीक है, तब इस कंडीशन में क्या हो जाएगा तब भी देख सकते हैं। हम एम पुट करेंगे यहाँ पर, ठीक है, और ये हो जाएगा R one plus R two divided by M plus M, ठीक है नहीं, तो एम ये कैंसिल हो जाएगा, नीचे टू एम हो गया, ये एम कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो are is equal to कितना आ गया, are is equal to आ गया R one plus R two, ठीक है नहीं, ये वाला करते हैं। तो सतत द्रव्यमान वितरण के लिए क्या होगा, स्थिति स्थिति सदिश इसके लिए होगा एक समान वस्तु के लिए, ठीक है, अगर वस्तु एक समान है, एक समान वस्तु के लिए, इसके लिए लिखेंगे हम R C M, C M means centre of mass, ठीक है, डी एम, आर सदिश डी एम, ठीक है नहीं। इनको याद रखना है, आगे हम न्यूमेरिकल में यूज़ करेंगे, ठीक है। इसी वीडियो में आगे हमने न्यूमेरिकल डाले हुए हैं थोड़े से, लगभग पंद्रह न्यूमेरिकल हैं, उनको भी हम सॉल्व करेंगे। अब इसमें देखते हैं द्रव्यमान केंद्र से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, ठीक है। तो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं इसमें। पहला क्या होगा इसमें, द्रव्यमान केंद्र की जो स्थिति होगी चुने गए निर्देशांक निकाय पर निर्भर नहीं करती हैं, ठीक है। द्रव्यमान केंद्र की की स्थिति चुने गए चुने गए निर्देशांकों निर्देशांकों निकाय पर निर्भर नहीं करते नहीं करती। ओके, तो द्रव्यमान केंद्र की जो स्थिति है वो चुने गए निर्देशांक निकाय पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है नहीं। दूसरी इसमें दूसरा पॉइंट, एक मिनट, दूसरा पॉइंट देखेंगे इसमें। ओके, दूसरा पॉइंट क्या होगा, द्रव्यमान केंद्र की स्थिति द्रव्यमान केंद्र की स्थिति वस्तु की आकृति, ठीक है नहीं, वस्तु की आकृति व द्रव्यमान वितरण द्रव्यमान वितरण पर निर्भर करती है, ठीक है, द्रव्यमान वितरण पर निर्भर करती है। इसके लिए हम एक एग्जांपल देख सकते हैं। जैसे हमने मान लिया कि इस तरीके से कोई वस्तु है, ठीक है। अब ये वस्तु का जो द्रव्यमान वितरण है वो ऊपर की तरफ कम है और नीचे की तरफ ज़्यादा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि ये वाला भाग जो है अगर हम इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लें ठीक है, तो इसका जो नीचे वाला भाग होगा इसका वजन ज़्यादा होगा, ठीक है। इसका वजन हमने मान लिया इधर m और इस साइड पे m, small m है, ठीक है, ऊपरी साइड पर। तो जो द्रव्यमान केंद्र की स्थिति होगी वो कैपिटल एम की ओर होगी, ठीक है। जिधर वस्तु ज़्यादा भारी होगी द्रव्यमान केंद्र की स्थिति भी उसी साइड पर होगी, ठीक है नहीं। तो इस ऊपर जो लाइन लिखी हुई है इसका मतलब यही है। तो जहाँ पर द्रव्यमान ज़्यादा होगा, जहाँ पर भार ज़्यादा होगा, द्रव्यमान केंद्र की स्थिति स्थिति भी उसी साइड होगी, ठीक है। तीसरा पॉइंट देखेंगे इसमें, तीसरा पॉइंट देखेंगे, सममित वस्तुओं में सममित वस्तुओं में यदि द्रव्यमान वितरण वितरण एक समान हो, द्रव्यमान वितरण एक समान हो तो द्रव्यमान केंद्र तो द्रव्यमान केंद्र वस्तु के ज्यामितीय केंद्र के ज्यामितीय केंद्र के संपाती होता है, ठीक है नहीं। तो द्रव्यमान वस्तु के ज्यामितीय केंद्र के संपाती होता है, ठीक है। चौथा पॉइंट देखेंगे, विभिन्न पिंडों की द्रव्यमान केंद्र की स्थितियां। ये टेबल में दिया हुआ है, आगे टेबल जो दी हुई है, ठीक है, ये टेबल है, इसमें देखेंगे हम। सबसे पहले देखो वस्तु दी हुई है एक समान खोखला गोला। तो एक समान खोखला गोला, इसमें द्रव्यमान केंद्र की स्थिति कहाँ पर होगी? गोले के केंद्र पर होगी, ठीक है। एक समान ठोस गोला दिया हुआ है तो उसमें कहाँ होगा? गोले के केंद्र पर होगा। एक समान वृत्ताकार वलय, वलय के केंद्र पर होगा। एक समान वृत्ताकार चकती, चकती के केंद्र पर होगा। एक समान छड़, छड़ के केंद्र पर होगा। तो इस तरीके से सारी दिए हुए हैं वस्तु। इसमें आप समतल पटल, ठीक है, वर्गाकार या आयताकार, समांतर चतुर्भुज, इस तरीके से कोई वस्तु दी हुई है तो उसका जो द्रव्यमान केंद्र होगा विकर्णों के कटान बिंदु पर होगा, ठीक है। त्रिभुजाकार समतल पटल दिया हुआ है तो माध्यिकाओं के कटान बिंदु पर, ओके। घनाभ घनाकार दिया हुआ है तो विकर्णों के कटान बिंदु पर। खोखला बेलन अगर दिया हुआ है तो बेलन के अक्ष का मध्य बिंदु, ठीक है ना, ये हमें ध्यान रखना है। ठोस बेलन, ठोस बेलन अगर दिया हुआ है तो बेलन के अक्ष का मध्य बिंदु। शंकु दिया हुआ है या पिरामिड के आकार की वस्तु है, तब शंकु के अक्ष पर शीर्ष से तीन बटे चार गुना, ठीक है, यानी एच का उसकी जो ऊंचाई है उसका तीन बटे चार दूरी पर स्थित बिंदु पर होगा, ठीक है नहीं। तो ये स्थितियां दी हुई थी अलग अलग वस्तु के लिए। आगे देखेंगे, अब इसमें कुछ पॉइंट और हैं, उन पॉइंट को कवर करते हैं पहले। यदि द्रव्यमान केंद्र यदि द्रव्यमान केंद्र मूल बिंदु पर स्थित है, ठीक है, मूल बिंदु मतलब जीरो कॉमा जीरो पर, ठीक है, जीरो कॉमा जीरो पर स्थित है स्थित है तो द्रव्यमान के केंद्र के परितः तो द्रव्यमान केंद्र के परितः निकाय के समस्त निकाय के निकाय के समस्त कणों के द्रव्यमानों द्रव्यमानों के आघूर्णों के आघूर्णों का योग शून्य होता है, ठीक है। तो इसके लिए हम इस तरीके से लिख सकते हैं, ये ज़ीरो के बराबर होता है, ठीक है नहीं। ओके, छठा पॉइंट देखेंगे इसमें सिक्स, यदि निकाय के कण, ठीक है, M one M two M three इस तरीके से दिए हुए हों और उनके जो कण हैं वो V one V two V three वेग से गतिमान हो, ठीक है, उनके वेग हैं ये, तो द्रव्यमान केंद्र का जो वेग होगा वो क्या होगा, V C M is equal to, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, M one V one plus M two V two plus M three V three divided by M one plus M two plus M three. Okay, इसी तरीके से हम लिखेंगे पॉइंट नंबर सेवन, अगर हम द्रव्यमान केंद्र के त्वरण की बात करें तो त्वरण, द्रव्यमान केंद्र का त्वरण क्या होगा, sigma M I A I. अगर उनके कणों के त्वरण दिए हुए हैं अलग अलग तब इस कंडीशन में होगा। ओके, ये हमें याद रखना है, आगे हम न्यूमेरिकल में इनका यूज़ करेंगे। अब वी सी एम को हम क्या लिख सकते हैं, वी सी एम को हम वी सी एम को हम लिख सकते हैं d r upon d t, ठीक है, नहीं d r upon d t लिख सकते हैं, is equal to d y upon d t. R की जगह क्या लिखेंगे, आर की जगह लिखेंगे हम M one R one M two R two dash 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 M N R N, ठीक है, नहीं नीचे हो जाएगा M one plus M two plus M three dash dash M N. Okay, इस तरीके से लिख सकते हैं इसको। आगे देखेंगे पॉइंट नंबर एट। ओके, अब ए सी एम, ठीक है, द्रव्यमान केंद्र का त्वरण, इसको लिख सकते हैं हम d v upon d t. अब d v upon d t को लिख सकते हैं हम d square r upon d t square. अब इसको लिखेंगे d two upon d t square M one R one plus M two R two plus dash dash M N R N upon divided by M one plus M two plus dash dash M N, ठीक है, नहीं तो ये आ गया ए सी एम। तो ए सी एम को हम इस तरीके से लिख सकते हैं। आगे देखेंगे point number nine. Point number nine में लिखेंगे पिंड पर, ठीक है, तो पिंड पर लगने वाला बल, लगने वाला बल, ठीक है, इसको कैसे लिखेंगे, F is equal to M A, ठीक है, अब ए क्या है, ए सी एम, ठीक है, द्रव्यमान केंद्र का त्वरण, तो इसके लिए हम लिख सकते हैं एम, ए सी एम को हम लिख सकते हैं d two r upon d t square, ठीक है, नहीं इसको लिख सकते हैं। पॉइंट नंबर लिखेंगे टेन। टेन में क्या है, यदि पिंड पर आरोपित, सॉरी निकाय पर आरोपित, निकाय पर आरोपित बाह्य बल शून्य हो, ठीक है, बाह्य बल शून्य हो। जब बाह्य बल शून्य होगा तब क्या होगा, तब यहाँ पर F is equal to क्या लिखते हैं हम F को, M into A C M, या इसको लिख सकते हैं D upon D T, ठीक है, V C M is equal to zero. तब यहाँ पर क्या हो जाएगा, V C M जो होगा वो कांस्टेंट होगा, नियत होगा, ठीक है, ठीक है, ओके। आगे देखेंगे, अब आता है कोणीय विस्थापन, ठीक है। कोणीय विस्थापन क्या होता है इसको देखते हैं। कोणीय विस्थापन हम जानते हैं कि जब कोई वस्तु, जैसे ये दिया हुआ है इमेज में, अब P से अगर वो Q तक जाता है, ठीक है, कोई भी कण P से Q तक जाता है तो उसके जो कोणीय विस्थापन है, ठीक है, नहीं, जो कोणीय विस्थापन है यहाँ से यहाँ तक चलने में उसको कितना चेंज आया, उसको थीटा चेंज आया, ठीक है, नहीं, उसके एंगल में उसका एंगल जो है थीटा हो गया, और जो विस्थापन है वो कितना है, एस है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कोण बराबर, कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या, चाप बटे त्रिज्या, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं कोण, कोण कितना है, थीटा है, तो थीटा बराबर चाप कितना है, एस, और त्रिज्या कितनी है, आर, ठीक है। तो ये हो गया थीटा बराबर एस अपॉन are. इसी को हम क्या कहते हैं, कोणीय विस्थापन कहते हैं, ठीक है, नहीं, कोणीय विस्थापन। अब यहाँ पर देखेंगे इसका मात्रक क्या होगा, तो मात्रक इसका होगा रेडियन, ठीक है, रेडियन होगा। विमीय सूत्र क्या हो जाएगा इसका, तो विमीय सूत्र या विमा, विमा इसका क्या होगा, M zero L zero T zero, ठीक है, नहीं। और इसको सदिश रूप में लिख सकते हैं क्योंकि इसको ये सदिश राशि है, ठीक है, सदिश रूप या सदिश राशि लिखते हैं इसको, राशि, ठीक है। किस तरीके से लिख सकते हैं इसको, इसको लिखते हैं S is equal to इसको लिखते हैं S is equal to theta cross R, ठीक है, इसको इस तरीके से लिखते हैं। और ये क्या है, एक अक्षीय सदिश है, अक्षीय सदिश है, ठीक है, नहीं अक्षीय सदिश, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें, अगर ये P से Q तक ना जा करके एक चक्कर लगा दे पूरा, P से P पर ही लौट के आ जाए, तब यहाँ पर एंगल कितना हो जाएगा, टू पाई हो जाएगा, ठीक है। पूरे एक चक्कर में टू पाई एंगल घूमेगा, और टू पाई किसके इक्वल होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री के इक्वल होता है। और इसको हम क्या कहते हैं, एक पूर्ण चक्र, एक पूर्ण चक्र, ठीक है, नहीं एक पूर्ण चक्र हो गया। अब देखेंगे आगे कोणीय वेग, ठीक है, कोणीय वेग। तो कोणीय वेग क्या होता है इसको देखते हैं। जिस तरीके से हमने देखा था कि वेग जो होता था विस्थापन में परिवर्तन की दर, उसी तरीके से यहाँ पर क्या होता है, कोणीय विस्थापन की परिवर्तन की दर। तो कोणीय कोणीय विस्थापन में कोणीय विस्थापन में परिवर्तन की दर, ठीक है, तो rate change of angular displacement. तब यहाँ पर लिख सकते हैं हम कोणीय वेग, इसको हम ओमेगा से डिनोट करते हैं, तो ओमेगा is equal to क्या हो जाएगा, delta theta upon delta t, ठीक है, delta theta upon delta t, ठीक है। यहाँ पर डेल्टा थीटा क्या है, कोणीय विस्थापन, और डेल्टा टी यहाँ पर समय अंतराल, ठीक है, समय में परिवर्तन। अगर इसका हम तात्क्षणिक रूप लिखना चाहें, ठीक है, तात्क्षणिक सूक्ष्म समय के लिए तात्क्षणिक कोणीय वेग क्या होगा इसके लिए, ओमेगा, ठीक है, एक सदिश राशि है, अक्षीय सदिश है, तो limit delta theta sorry delta t tends to zero delta theta upon delta t is equal to, इसको लिख सकते हैं d d theta upon d t, okay. अब देखें इसका औसत औसत कोणीय वेग, औसत कोणीय वेग क्या होगा, तो omega average, omega average is equal to क्या होगा, कुल कोणीय कुल कोणीय वेग सॉरी कोणीय विस्थापन बटे कुल समय, ठीक है, कुल समय। तब इसको लिखेंगे हम theta two minus theta one upon D two minus sorry T two minus T one, ठीक है, theta two minus theta one upon T two minus T one. Okay, अगर हम मात्रक की बात करें तो मात्रक क्या होगा? मात्रक इसका हो जाएगा radian per second, radian per second, ठीक है। इसको आगे स्लाइड ऐड कर लेते हैं, यहाँ पर देखते हैं विमा क्या होगी। तो विमा हो जाएगी इसकी M zero L zero T minus one, ठीक है। तो रेडियन के लिए हम कुछ भी नहीं लिखते हैं विमा में, केवल हम टाइम के लिए लिखेंगे, ठीक है। तो पर सेकेंड है तो टी माइनस वन आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इनको लिखते हैं, ठीक है। अब इसका सदिश रूप कैसे लिखेंगे? सदिश रूप, सदिश रूप, सदिश रूप क्या होगा इसका? तो v और रेखीय वेग के लिए v बराबर ओमेगा क्रॉस r, ठीक है। ओमेगा यहाँ पर कोणीय वेग है, v यहाँ पर रेखीय वेग है और r यहाँ पर त्रिज्या है, ठीक है। इसको लिख लेते हैं। ओमेगा क्या है? एक ओमेगा एक अक्षीय सदिश है, ठीक है, अक्षीय सदिश है। अब अक्षीय सदिश है तो इसकी जो दिशा होती है वो क्या होती है? इसकी दिशा घूर्णन तल के घूर्णन तल के लंबवत, घूर्णन तल के लंबवत होती है, ठीक है नहीं। और इसको निकालते हैं हम दा, दाहिने हाथ के पेंच नियम से, पेंच नियम से, ठीक है नहीं। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं omega, omega is equal to होता है two pi upon T, two pi upon T, ठीक है। इसको लिख सकते हैं टू पाई एन, ठीक है। टी यहाँ पर आवर्तकाल है और एन यहाँ पर क्या है? आवृत्ति है, ठीक है। अब यदि दो कण दिए हुए हैं और दो कण के दो कण के कोणीय वेग दिए हुए हैं, ठीक है, कोणीय वेग कोणीय वेग ओमेगा ए और ओमेगा टू दिए हुए हैं, ओमेगा we, ठीक है। तब इनके लिए हम लिख सकते हैं T is equal to T is equal to two pi upon omega V minus omega A, ठीक है, लिख सकते हैं इनको। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, two pi upon omega V minus omega A, यहाँ पर इनके लिए लिख सकते हैं T A into T V upon T A minus T V, ठीक है। तो ये हो गया टी के पदों में, आ रहा है समझ में। आगे देखेंगे कोणीय त्वरण। कोणीय त्वरण क्या है, जैसे रेखीय त्वरण पढ़ते थे वैसे ही हम पढ़ेंगे कोणीय त्वरण। तो कोणीय त्वरण क्या है, यहाँ पर कोणीय वेग में परिवर्तन की दर, ठीक है। तो कोणीय वेग में कोणीय वेग में परिवर्तन की की दर, कोणीय वेग में परिवर्तन की दर को कहते हैं क्या, कोणीय त्वरण। तो किस तरीके से लिख सकते हैं कोणीय त्वरण, इसे हम अल्फा से डिनोट करते हैं। तो अल्फा is equal to होता है omega two minus omega one upon T two minus T one, ठीक है। अगर ये दो स्थितियां दी हुई हैं omega omega one omega two, तब लिखेंगे इनको omega two minus omega one, ठीक है, कोणीय वेग में परिवर्तन और समय अंतराल, ठीक है नहीं। अब देखते हैं इसके लिए तात्क्षणिक क्या होगा, तात्क्षणिक कोणीय त्वरण, तात्क्षणिक कोणीय त्वरण क्या होगा, alpha is equal to limit del T tends to zero और यहाँ पर लेंगे del omega upon delta T, ठीक है नहीं। इसको लिख सकते हैं हम d omega upon d T, ठीक है। और इसको हम थीटा में भी लिख सकते हैं, तो d square theta upon d T square, ठीक है नहीं। मात्रक क्या हो सकता है, मात्रक देखते हैं इसका क्या होगा, radian per second square, radian per second square होगा। विमा क्या होगी, विमा होगी यहाँ पर M zero L zero T minus two, ठीक है। रेडियन का नहीं लिखेंगे, केवल पर सेकंड स्क्वायर के लिखेंगे टी माइनस टू, ठीक है। तो विमा हो गई। अब इसको हम कुछ पॉइंट देख लेते हैं इसमें।
इसको सदिश रूप में कैसे लिखेंगे? सदिश रूप क्या होगा? सदिश रूप इसका ए और रेखीय वेग बराबर अल्फा क्रॉस are, ठीक है। तो ए बराबर अल्फा क्रॉस आर, ए यहाँ पर क्या है? रेखीय वेग है, अल्फा यहाँ पर कोणीय त्वरण है और आर यहाँ पर त्रिज्या है, ठीक है। तो इस तरीके से लिख सकते हैं। ओके, आगे देखेंगे औसत कोणीय त्वरण, औसत, ठीक है नहीं, औसत क्या होगा? अल्फा एवरेज, अल्फा एवरेज क्या हो जाएगा? Omega two minus omega one upon T two minus T one, ठीक है। ये हो गया औसत। आ रहा है समझ में? आगे देखेंगे इसका मेन पॉइंट, यदि अल्फा बराबर जीरो है, अल्फा बराबर अगर जीरो है तो वृत्तीय या घूर्णन गति एक समान होगी। तो वृत्तीय या घूर्णन गति एक समान होगी। तो वृत्तीय या घूर्णन गति कैसी होगी? एक समान होगी, ठीक है नहीं। आगे देखेंगे अब इसकी दिशा क्या हो सकती है, देखते हैं दिशा क्या होगी। घूर्णन तल के घूर्णन तल के लंबवत लंबवत घूर्णन अक्ष के अनुदिश अनुदिश बाहर अथवा अंदर, ठीक है, बाहर या अंदर हो सकती है, ठीक है, जो कि घूर्णन की दिशा पर निर्भर होगी। किस पर निर्भर होगी ये? घूर्णन की दिशा पर, दिशा पर निर्भर होगी, निर्भर करेगी, ठीक है नहीं। आगे देखेंगे अब इसमें दिया हुआ रैखिक गति और घूर्णन गति में अंतर दिए हुए हैं, ठीक है, किस तरीके से हम इनको डिफाइन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है पहले रैखिक गति। अब रैखिक गति में हम क्या यूज़ करते थे, रैखिक गति में हम यूज़ करते थे जब त्वरण यहाँ पर शून्य होता था तो हम यूज़ करते थे s बराबर यू टी, ठीक है। अब घूर्णन गति में हमें क्या यूज़ करना होगा, थीटा बराबर ओमेगा टी, अगर कोणीय त्वरण शून्य है। अब देखेंगे यहाँ पर यदि रैखिक त्वरण नियत हो, अगर दिया हुआ है रैखिक गति में, तब हम उनको यूज़ करते थे ये सारे इक्वेशन, ठीक है, s बराबर u plus v upon two into t. तो जो ये इक्वेशन दिए हुए हैं वो सारे इक्वेशन हम रैखिक गति में करते थे यूज़, ठीक है। अब इसी तरीके से सारे इक्वेशन हम सेम इक्वेशन होंगे, लेकिन उनको किससे चेंज करेंगे, ओमेगा, थीटा और अल्फा से चेंज कर देंगे, ठीक है। नहीं, बाकी इक्वेशन सेम ही होंगे लगभग, ठीक है। जहाँ पर हम यूज़ करते थे s बराबर u plus v upon two into t, अब यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, theta is equal to omega one plus omega two upon two into t, ठीक है। नहीं तो हमें रैखिक गति वाले इक्वेशन याद रखना है, जिससे कि हम इनको भी उसी के तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है b is equal to d x upon d t, यहाँ पर क्या करेंगे, theta d theta upon d t, ठीक है। नहीं, बिल्कुल सेम ही है लगभग। आगे देखेंगे जड़त्व आघूर्ण क्या है। जड़त्व आघूर्ण, अब रैखिक गति में जो होता है, रैखिक गति में हम करते थे जड़त्व का यूज, ठीक है। जड़त्व किसमें करते थे, जड़त्व रैखिक गति में। अब इसका जड़त्व आघूर्ण जो है वो घूर्णन गति में बिल्कुल वही है, जो जड़त्व का काम है वही इसमें जड़त्व आघूर्ण का काम है, ठीक है। नहीं, अब होता क्या है जड़त्व आघूर्ण, तो देखेंगे इसके लिए जड़त्व आघूर्ण I is equal to I is equal to M R square. अब I is equal to M R square से क्या है कि किसी वस्तु का जड़त्व आघूर्ण उस वस्तु के द्रव्यमान, ठीक है, उस वस्तु के द्रव्यमान तथा उस वस्तु की घूर्णन त्रिज्या के स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है, या बराबर होता है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, I is directly proportional to R square, ठीक है। तो जड़त्व आघूर्ण घूर्णन त्रिज्या के वर्ग के समानुपाती होता है, ठीक है, इसको लिख सकते हैं। अब इसका मात्रक क्या होगा, इसको देख लेते हैं। मात्रक क्या होगा इसका, किलोग्राम किलोग्राम मीटर स्क्वायर, ठीक है, किलोग्राम मीटर स्क्वायर होगा। ओके, अगर हम एक वस्तु ले ली हमने जिसमें बहुत सारे कण हैं छोटे छोटे, उसके लिए हम देखेंगे जड़त्व आघूर्ण क्या होगा। ठीक है, इस तरीके से ये वस्तु घूर्णन गति कर रही है और इस पर जो कण है, इस पर जो कण है वो आर वन, ठीक है, आर वन दूरी है यहाँ से, ये एम वन कण है और यहाँ से ले लो, ठीक है, एम टू दिया हुआ है, ये are to है। इसी तरीके से यहाँ पर एम थ्री दिया हुआ है और यहाँ पर एम फोर दिया हुआ है। इस तरीके से हम कर सकते हैं। यहाँ पर एम फाइव, ठीक है। तब इसके लिए क्या होगा, इनका संपूर्ण जड़त्व आघूर्ण I is equal to I is equal to M one R one square plus M two R two square plus M three R three square M four R four square plus, ठीक है, जितने भी कण होंगे उनके द्रव्यमान को लेकर के हम, ठीक है, और उनकी घूर्णन त्रिज्या को लेकर के हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। नहीं आ रहा है समझ में? तो अक्ष से जड़त्व आघूर्ण जो होता है वो ओके, तो इसी तरीके से हम कर सकते हैं। अब आगे हम इसमें थोड़े से और पॉइंट लिख लेते हैं, तब देखेंगे इसको। पहला पॉइंट देखेंगे इसमें जड़त्व आघूर्ण जो होता है, जड़त्व आघूर्ण जड़त्व आघूर्ण द्रव्यमान द्रव्यमान वितरण तथा घूर्णन अक्ष घूर्णन अक्ष की स्थिति पर, ठीक है, घूर्णन अक्ष की स्थिति पर निर्भर करता है, ठीक है, नहीं। ओके, अगला पॉइंट देखेंगे, जड़त्व आघूर्ण कोणीय वेग, कोणीय त्वरण, बल आघूर्ण कोणीय वेग, कोणीय त्वरण, बल आघूर्ण, बल आघूर्ण, ठीक है, घूर्णन गतिज ऊर्जा, ऊर्जा, इन पर निर्भर नहीं करता है, इन पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है, नहीं, इन पर निर्भर नहीं करता है। इनको हमें अच्छे से ध्यान रखना है, न्यूमेरिकल में इनका यूज़ करेंगे। आगे देखेंगे समान आकृति अगर दी हुई है, आकृति जैसे समान है, ठीक है, समान आकृति, द्रव्यमान बा व त्रिज्या के लिए के लिए एक दिए गए अक्ष के परितः दिए गए अक्ष के परितः अक्ष के परितः ठोस बा ठोस व खोखले पिंडों में खोखले पिंड का, जो खोखला पिंड होगा, खोखले पिंड का जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा, अधिक होगा, ठीक है, नहीं, जो खोखला पिंड होगा उसका जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा। ओके, आगे देखेंगे इसमें थोड़े न्यूमेरिकल। सबसे पहले सबसे पहला दिया हुआ है दो सौ ग्राम एवं पाँच सौ ग्राम द्रव्यमान की दो वस्तुओं के वेग क्रमशः, ठीक है, इस तरीके से दिए हुए हैं। तब इसमें देखेंगे क्या होगा। इनके द्रव्यमान केंद्र का वेग है। अब द्रव्यमान केंद्र का वेग क्या होगा उसके लिए हम देखते हैं, ठीक है। इसके लिए क्या फार्मूला था, M one V one M two V two, यही था, M one plus M two, ठीक है नहीं। अब एम वन एम टू इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, तो यहाँ पर कितना दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है दो सौ, ठीक है। अब यहाँ पर यूनिट चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, ऐसे ही हम पुट कर सकते हैं। टेन I plus पाँच सौ Three i plus five j, ठीक है, डिवाइडेड बाई दो सौ और पाँच सौ कितना हो गया सात सौ। अब ऊपर से सौ लेके, सौ कॉमन लेके नीचे डिवाइड कर देते हैं, तो ऊपर बचेगा दो, दो ढाई बीस हो गया, तो बीस आई प्लस ऊपर पाँच हो गया, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच दिया पंद्रह, पंद्रह आई प्लस पचम पच्चीस, पच्चीस जे, ठीक है, नीचे हो गया सात। अब बीस और पंद्रह कितना हो गया पैंतीस, पैंतीस को सात से डिवाइड कर देंगे, सात पंजे पैंतीस प्लस पच्चीस है तो पच्चीस बटे सात जे, तो ऑप्शन इसमें सी करेक्ट हो गया। आगे देखेंगे, दो द्रव्यमानों स्मॉल एम एवं कैपिटल एम को संलयित करने पर द्रव्यमान केंद्र कहाँ होगा? तो हमने बताया था जब कैपिटल एम ये द्रव्यमान ज़्यादा है, capital M is greater than small m, तो द्रव्यमान केंद्र कैपिटल एम की तरफ होगा। बताया था जिधर भार ज़्यादा होगा, वजन ज़्यादा होगा, उधर ही द्रव्यमान केंद्र की स्थिति होगी। किसी पिंड का द्रव्यमान केंद्र होता है सतह पिंड के बाहर की ओर नहीं हो सकता, पिंड की सतह के भीतर, बाहर तथा सतह पर हो सकता है। ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट होगा ऑप्शन we. धातु के एक समान तीन गेंदें जिनकी त्रिज्याएं समान हैं, किसी क्षैतिज तल पर एक दूसरे को स्पर्श करती हुई इस प्रकार रखी हैं कि यदि इनके केंद्रों को मिलाया जाए तो वे समबाहु त्रिभुज बनाते हैं। इस निकाय का द्रव्यमान केंद्र स्थिति स्थित होगा। अब इनका जो द्रव्यमान केंद्र होगा तो इस तरीके से ये मिला करके रखा गया है इनको, ठीक है नहीं, तब इनका द्रव्यमान केंद्र क्या होगा, इनका द्रव्यमान केंद्र माध्यिकाओं के कटान बिंदु पर होगा। ठीक है, माध्यिकाओं के कटान बिंदु पर होगा, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा इसमें। क्रिकेट के खेल में प्रयुक्त एक बल्ले को इसके द्रव्यमान केंद्र से काटा जाता है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। ठीक है, द्रव्यमान केंद्र से काटा गया, दोनों टुकड़ों का द्रव्यमान समान होगा, नहीं हो सकता। अब ये इसको यहाँ से काटा गया है, इसका मतलब क्या हुआ कि द्रव्यमान केंद्र से जब काटा गया है तो द्रव्यमान केंद्र कहाँ होता है, जिधर वजन ज़्यादा होता है, तो नीचे वाले टुकड़े का वजन ज़्यादा होगा, तो हत्थे वाला टुकड़ा, निचला टुकड़ा अधिक द्रव्यमान का होगा, तो ऑप्शन इसमें बी करेक्ट है। घड़ी के सेकंड वाली सुई का कोणीय वेग है। अब सेकंड वाली को सुई का कोणीय वेग देखेंगे, कोणीय वेग क्या होता है, ओमेगा बराबर टू पाई अपॉन टी। अब two pi two pi upon T, T कितना, सेकंड वाली सुई का आवर्तकाल कितना होगा, साठ सेकंड होगा, दो से इसको डिवाइड कर देंगे, कितना हो गया pi upon thirty, pi upon thirty radian per second. ठीक है, तो ऑप्शन इसमें आपका हो गया we correct हो गया। ठीक है, पहिए की परिधि पर स्थित एक बिंदु P प्रारंभ में पृथ्वी के संपर्क में है। यदि पहिए की त्रिज्या पाँच मीटर हो तो पहिए के आगे की ओर आधा चक्कर घूमने पर, ठीक है, एक पहिया है इस तरीके से पहिया दिया हुआ है और ये पॉइंट यहाँ पर है जो पृथ्वी के संपर्क में है, ये P point है, ठीक है। त्रिज्या कितनी है, फाइव मीटर, आ रहा है समझ में, फाइव मीटर है। अब ये क्या करता है कि आधा चक्कर पूरा करता है, आधा चक्कर पूरा करता है तो ये कहाँ जाएगा, ये चला जाएगा इस तरीके से, P चला जाएगा यहाँ पर, ठीक है नहीं। जब यहाँ पर P चला गया तब क्या होगा, P का विस्थापन। अब P का विस्थापन कितना होगा यहाँ से देखते हैं। अब ये कितनी दूरी होगी, उसने कितनी दूरी तय की, पहले ये चेक करते हैं कितनी दूरी उसने तय की। अपनी आधी परिधि के बराबर, अपनी आधी परिधि के बराबर उसने दूरी तय की। आधी परिधि कितनी होगी, देखो टू पाई are होती है पूरी, तो पाई आर होगी आधी, ठीक है, ये वाली, ठीक है। तो d is equal to हो गया पाई आर, और पाई आर कितना है फाइव, तो ये फाइव पाई हो गया, ठीक है। तो ये हो गया फाइव पाई, आ रहा है समझ में, फाइव पाई हो गया। अब ये कितना हो गया दस, ठीक है। तो इतना हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। जब ये फाइंड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका पाइथागोरस से स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर, ये हो गया आपका पच्चीस पाई स्क्वायर प्लस दस ढाई सौ। तब यहाँ पे पाँच बाहर आ जाएगा और अंदर हो जाएगा पाई स्क्वायर प्लस फोर, ठीक है, मीटर। आगे समझ में, तो ऑप्शन इसमें डी करेक्ट होगा। आगे देखेंगे, एक गति पालक चक्र छः सेकंड में पाँच सौ चालीस आर पी एम की चाल प्राप्त कर लेता है, इसका कोणीय त्वरण होगा। अब पाँच सौ चालीस आर पी एम, इसका मतलब क्या हुआ, पाँच सौ चालीस आर पी एम का मतलब हो गया एक मिनट में, ठीक है, वन मिनट में चक्रों की संख्या, ठीक है, रेवोल्यूशन पर मिनट। तो वन मिनट में हो गया तो साठ सेकंड हो गया, तो साठ सेकंड में, ठीक है, अब एक सेकंड में निकालना है हमें, तभी आवृत्ति लिखेंगे। साठ साठ से डिवाइड कर दें, छः नेम चौवन, नौ हो गया। तो जो एन की वैल्यू है वो कितनी है, नौ है, नाइन, ठीक है। अब लिखेंगे कोणीय त्वरण, तो कोणीय त्वरण क्या होगा, कोणीय त्वरण alpha is equal to omega upon T, यही होता है। तो ओमेगा क्या लिखेंगे, two pi N upon T, ठीक है, two pi N upon T.
टू पाई, एन की वैल्यू नाइन, ठीक है, और टी की वैल्यू छः सेकेंड, आ रहा है समझ में, टी की वैल्यू छः सेकेंड, दो से डिवाइड कर देंगे दो तिया छः और तीन से करेंगे तीन तिया नौ, तो ये हो गया three pi, three pi radian per second square, ठीक है। तो ऑप्शन इसमें आपका ए करेक्ट होगा, रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। किस स्थिति में कोणीय वेग उपयोगी है? कोणीय वेग कब उपयोगी है? जब वस्तु घूर्णन कर रही है, ठीक है, बाकी का ऑप्शन नहीं है, तो जब घूर्णन कर रही है वस्तु तभी वो उपयोगी है कोणीय वेग। एक वस्तु एक वृत्ताकार पथ पर कागज के तल में चक्कर लगा रही है तो कोणीय त्वरण की दिशा होगी। अब कोणीय त्वरण की दिशा क्या होगी? कागज के तल में चक्कर लगा रही है, ठीक है, तो कागज के तल के तल में चक्कर अगर लगा रही है तो उसका जो कोणीय त्वरण जो होगा वो त्रिज्या के लंबवत ऊपर की ओर होगा, ठीक है, ऑप्शन ए इसमें करेक्ट होगा। कोणीय वेग सदिश की दिशा, कोणीय वेग सदिश की दिशा निम्न में से किसके अनुदिश होती है? तो कोणीय वेग सदिश की दिशा जो होती है वो घूर्णन अक्ष के अनुदिश होती है, ठीक है, नहीं कोणीय घूर्णन अक्ष के अनुदिश। दो किलोग्राम द्रव्यमान के पांच कण पॉइंट वन मीटर त्रिज्या एवं नगण्य द्रव्यमान की एक वृत्तीय चकती की परिधि से जुड़े हैं। इसके तल के लंबवत एवं केंद्र से होकर गुजरने वाली अक्ष के परितः इस निकाय का जड़त्व आघूर्ण है। तो क्या होता है जड़त्व आघूर्ण? आई बराबर एम आर स्क्वायर। एम कितना है? दो किलोग्राम। अब पांच कण दिए हुए हैं तो पांच से मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई, ठीक है, दो किलोग्राम, ठीक है, दो आर स्क्वायर तो पॉइंट वन स्क्वायर, पाँच दूनी दस हो गया, पॉइंट वन ये कितना हो जाएगा पॉइंट जीरो वन, और ये आ गया आपका point one sorry point one kilogram metre square. तो point one kilogram metre square option B दिया हुआ है, ठीक है। आगे देखेंगे, समान धातु से बनी एवं समान मोटाई की दो वलयों की त्रिज्याएं पॉइंट टू मीटर एवं पॉइंट सिक्स मीटर हैं, इनके जड़त्व आघूर्ण का अनुपात होगा। तो जड़त्व आघूर्ण का अनुपात किसके बराबर होगा? ठीक है, जब दो समान दी हुई हैं वलय तो उनके द्रव्यमान जो होंगे वो कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, द्रव्यमान से द्रव्यमान कैंसिल कर देंगे। आर वन दिया हुआ है पॉइंट टू और are to दिया है पॉइंट सिक्स, स्क्वायर करेंगे, इससे हम डिवाइड भी कर सकते हैं, पॉइंट से पॉइंट हटाया, दो से डिवाइड कर देंगे, दो तिया छः, तब ये हो जाएगा स्क्वायर, तो तीन तिया नौ, ठीक है। तो ये आ गया आपका ऑप्शन सी, एक अनुपात तीन या one ratio nine, one ratio nine हो गया, ओके। जड़त्व आघूर्ण निर्भर करता है, तो जड़त्व आघूर्ण जो निर्भर करता है कणों के वितरण पर, द्रव्यमान पर और घूर्णन अक्ष की त्रिज्या पर। तो उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी करेक्ट हो गया। किसी वस्तु का जड़त्व आघूर्ण किस पर निर्भर नहीं करता? तो किस पर निर्भर नहीं करता है? द्रव्यमान पर करता है, वितरण पर करता है, द्रव्यमान के घूर्णन अक्ष पर करता है, लेकिन कोणीय वेग पर नहीं करता है। तो ऑप्शन ए करेक्ट है इसमें। ओके, ठीक है, इसको हमने कर लिया, पार्ट वन कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आप आगे की वीडियोस देख सकें। ठीक है, नहीं तो बने रहिएगा इसी तरीके से, आगे भी हम कराएंगे सारे टॉपिक एक एक करके। Okay, thank you very much.